शहर के गांधी सागर तालाब में कूड़ा कचरा जमा होने से लचर हालत हुई है। ऐसे में शहर के निश्चय फाउंडेशन अध्यक्ष एडवोकेट पवन ढिमोले और फाउंडेशन के तमाम कार्यकर्ताओं ने पिछले दो दिनों से लगातार स्वच्छता अभियान चलाकर हजारों किलो तालाब का कूड़ा कचरा निकालकर साफ सफाई की है। इस उपक्रम का शहरवासी सराहना कर रहे हैं। पेश है हमारे संवाददाता संजय मेरे इनकी ये विशेष रिपोर्ट स्वच्छता मिशन में।
पूरे विश्व में भारत की पहचान एक सुंदर और स्वच्छ भारत देश के नाम से की जाती है, लेकिन भारत के विदर्भ में आने वाली nagpur शहर अस्वच्छता की चपेट में है। nagpur शहर में गोंड राजा बख्त बुलंद शाह के बाद के राजा सुल्तान इन्होंने गांधीसागर तालाब, जिसे जुम्मा तालाब के नाम से भी जाना पहचाना जाता है, राजा सुल्तान इन्होंने जुम्मा तालाब का निर्माण किया था ताकि शहर के परिसर के लोगों को पानी मिले और तालाब के निर्माण से शहर में खूबसूरती बढ़े। इस उद्देश्य से जुम्मा तालाब का निर्माण किया गया था। शासक बदलते गए, समय बदलते गया और जुम्मा तालाब की लचर हालत होने लगी। मनपा प्रशासन को इस तालाब का विकास और सौंदर्यीकरण साथ ही इसके रखरखाव की जिम्मेदारी दी गई है, लेकिन अफसोस कि जुम्मा तालाब कूड़ा कचरा और गंदगी की चपेट में है, जिससे जुम्मा तालाब का रखरखाव खतरे से घिरा है। इस बात को ध्यान में रखते हुए शहर की सामाजिक संस्था निश्चय फाउंडेशन की ओर से इस तालाब की स्वच्छता करने का मन बनाया गया, जिसके चलते पिछले दो दिनों से निश्चय फाउंडेशन वार्ड निवारण समिति के तमाम पदाधिकारी और स्वयंसेवक इस स्वच्छता अभियान में काम कर रहे हैं। स्वयंसेवकों ने अब तक सैकड़ों किलो का कूड़ा कचरा जुम्मा तालाब से निकाला है। निश्चय फाउंडेशन की ओर से किए जा रहे इस काम की काफी सराहना शहरवासी कर रहे हैं। इस तालाब में कूड़ा कचरा डालने का काम कुछ नागरिक भी कर रहे हैं। नागरिकों को भी इस बात को समझना होगा कि कूड़ा कचरा तालाब में न फेंकते हुए उसे डस्टबिन में डाले, न कि तालाब में कूड़ा कचरा डाले। निश्चय फाउंडेशन के तमाम कार्यकर्ता दिन रात इस तालाब की स्वच्छता करने अपना कीमती समय दे रहा है। इस स्वच्छता अभियान को लेकर निश्चय फाउंडेशन के अध्यक्ष और कार्यकर्ताओं ने बीसीएन टीम को जानकारी दी।
स्वच्छ भारत सुंदर भारत की ये जो संकल्पना है ये तब अमल में आ सकती है जब शहरवासी अप अपने परिसर के चाहे तालाब हो या अन्य ऐसे कोई परिसर हो जिसकी स्वच्छता रखे। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं nagpur के उस निश्चय फाउंडेशन की जो पिछले दो दिनों से लगातार शहर के गांधीसागर तालाब यानी जुम्मा तालाब जिसे कहते हैं उसकी साफ सफाई करने के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। प्रतिदिन वे अपनी सेवाएं दे रहे हैं। इस समय में निश्चय फाउंडेशन के वे तमाम पदाधिकारी और कार्यकर्तागण यहाँ पे मौजूद है। आप देख सकते हैं कि ये वही सोशल वेलफेयर यानी सामाजिक कार्यकर्ता है जो बखूबी और बेबाकी के साथ काम करते हुए नजर आते हैं। और गांधी सागर के पहले भी इन्होंने कई ऐसे परिसर है जहां की स्वच्छता की है और अब ये गांधी सागर के पास आए हुए हैं। मैं थोड़ा आपको पहले बता दूं कि ये वही गांधी सागर तालाब है जिसने nagpur शहर के, के इसमें nagpur शहर में चार चांद लगा है, मगर अफसोस के आए दिन जिस प्रकार से गंदगी का आलम इस गांधी सागर में जो दिखाई देता है उसे देखते हुए बड़ा बुरा लगता है। लेकिन निश्चय फाउंडेशन एक ऐसा फाउंडेशन जिन्होंने इस अस्वच्छता को दूर कर स्वच्छता का एक काम किया है। आइए हम सीधा रुख करना चाहेंगे इस समय में हमारे साथ में, अ, निश्चय फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष, अ, एडवोकेट पवन, अ, अ, डेमो ने हमारे साथ में। अ, वकील साहब, ये बताएं कि ऐसा क्यों आपको लगा कि गांधी सागर तालाब की स्वच्छता करना चाहिए?
सर, वो इसलिए कि ये बहुत पुरातन काल का तालाब है और इस तालाब का सौंदर्यकरण बहुत से सालों से रुका हुआ है। शायद ये राजनीति का शिकार हुआ हो या किसी बात का शिकार हुआ हो, तो हमको ऐसा लगा कि ये तालाब को स्वच्छ करना चाहिए क्योंकि ये तालाब ने अपने को बहुत कुछ दिया है। तो अपने अब अपनी बारी है कि अपने अपन इस तालाब को कुछ देना चाहिए। इसलिए सौंदर्यकरण का काम हमने निश्चय फाउंडेशन, वार्ड समस्या निवारण समिति और बड़कस चौक मित्र परिवार को साथ में लेकर करने का निश्चय किया और हम कर रहे हैं।
आप ये बताएं कि जिस तरह से शहर के जो लोग हैं कूड़ा कचरा अक्सर यहाँ पे डालते हुए नजर आते हैं, ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहोगे?
नहीं, वो अगर वो अपने घर में कचरा नहीं रख सकते तो ये भी अपनी ही संपत्ति है, तो इसको भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए। अ, उन्होंने तो ये, अ, अ, सब नागरिकों की जवाबदारी है कि उन्होंने गांधी सागर तालाब को, अ, ख़राब ना करे।
बिल्कुल सही फरमाया इन्होंने कि जिस प्रकार से लोग कूड़ा कचरा लेकर इसे गांधी सागर तालाब में जमा करते हैं, ये कहीं ना कहीं एक, अ, अच्छी बात नहीं है, इसलिए ये पहल निश्चय फाउंडेशन की ओर से की गई है और स्वच्छता का अभियान जारी है। सर, आप बताइए कि जब आप सुबह में निकलते हो तो क्या चलता है आपके मन में, क्या विचार रहते हैं?
मैं जब घर से निकलता हूँ तो मेरे मन में ये विचार कि मेरा शहर ज-, जैसा मेरा घर स्वच्छ रहे, मेरा शहर स्वच्छ रहे, इसलिए मैं यहाँ पे जुड़ा हूँ। और ये जो गांधी सागर है, ये गांधी सागर ही रहे, समस्या सागर ना बने, इसलिए हम लोग यहाँ पे सब निश्चय फाउंडेशन की ओर से इसको साफ सफाई कर रहे हैं।
अ, आप देख सकते हैं कि कई ऐसे व्यापारी भी हैं जो प्रतिदिन यहाँ पे आते रहते हैं। सर, आप बताइए कि आप एक, अ, श-, शहर के जाने माने व्यापारी हो, दुकान आपकी है, ऐसे में आपने यहाँ पे सहयोग देने की क्यों सोची है?
शहर का विकास होगा तो हर किसी का विकास होगा। उस वजह से जो है हम यहाँ जुड़े हुए हैं और हमारी पूरी उम्मीदें हैं कि भाई जिस तरीके से हम सहयोग कर रहे हैं वैसा ही सहयोग हम जनता से भी चाह रहे हैं।
इस स्वच्छता अभियान में कई डॉक्टर्स है, वकील है, इंजीनियर है, कई ऐसे सामाजिक कार्यकर्ता है। अ, चलिए हम और बात करते हैं और लोगों से। सर, आप बताइए कि क्या कहना चाहोगे, इस परिसर में आपका रहना है, ये देखने के बाद कैसा महसूस करते हो?
बहुत सालों से ये गांधीसागर तालाब जो है वो अस्वच्छता का शिकार बन गया है। यहाँ पे यहाँ कई लोगों की आत्महत्या भी होती है। तो ये सब ये देखते हुए ऐसे सब हम लोगों ने ये निश्चय फाउंडेशन ने तय किया है कि इसका, आ, ये सफाई सब हो जाए और यहाँ की सब गंदगी दूर होके ये तालाब अच्छा हो जाए।
nagpur शहर में सबसे प्रसिद्ध और सबसे बोले तो पुरातनकालीन ये गांधीसागर तालाब है। सब जन बच्चा बच्चा ये nagpur शहर का उसको जानता है। अगर हम अपना घर स्वच्छ रखते हैं तो तालाब और शरीर, शहर भी स्वच्छ रखना चाहिए।
शुक्रवारी तलाव सुंदरतेची ओळख म्हणून ओळखला जातो, पण काल ज्या वेळेला मी इथे स्वच्छता करत होतो त्यावेळेला गर्दी ज्या वेळेला लोकं बघ-, बघतात ते पटकन येतात क्युरियासिटी म्हणून की इथे कुठली बॉडी तर निघाली नाही ना, म्हणजे ज्यासाठी ओळख व्हायला नको ती ओळख तलावाची होत आहे. सगळ्यांना हीच विनंती आहे की आपल्या तलावाला आपल्याला स्वच्छ ठेवायचं आहे आणि, अ, सुंदर, अ, आपल्याला मेंटेन करायचं आहे.
एक दृष्टि, दूसरे दृष्टिकोण से अगर देखना चाहते हैं तो वैसे भी पानी के जो स्रोत है वो काफ़ी कम होते जा रहे हैं और इतना बड़ा स्रोत हमारे एरिया में nagpur में है, अगर इसको हम अच्छे से क्लीन रखते हैं तो यही स्रोत हमको आगे में जीवन देगा। तो मैं चाहता हूँ कि सभी नागरिकों से अपील करता हूँ कि मन, तन और धन तीनों से इसको सहयोग करें।
कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यार। अगर कुछ करने की चाहत है तो करने वाले के लिए उजाला होता है और जो कुछ नहीं करना चाहता उसके लिए जीवन में अंधेरा होता है। मगर निश्चय फाउंडेशन ये निश्चय किया है कि किसी भी सूरत में हम इस शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाएंगे। इसी के पहल करते हुए हम आपको बता दें कि पिछले दो दिनों से गांधीसागर तालाब की स्वच्छता की गई है। जब हमने यहाँ के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं से बात की तो काफ़ी अच्छी बात उन्होंने कही। किसी ने ये कहा कि ये जो पानी का अच्छा यूटिलाइज हो सकता है, बशर्ते इसका प्यूरिफिकेशन होना चाहिए, मनपा प्रशासन ने ध्यान देना चाहिए। और जिस प्रकार से पानी जो कम कम होते हुए नज़र जो आ रहा है धूपकाले में, उसके कहीं ना कहीं इसका यूटिलाइज अच्छा होगा और शहर के नागरिकों को पीने के पानी के लिए या अन्य कामों के लिए पानी मिल सकता है, बशर्ते प्रशासन ने इसके लिए अपना सकारात्मक सोच प-, प्रशासन ने रखना होगा। हमने जब दूसरे व्यक्ति से बात किया तो उन्होंने ये कहा था कि हम जिस प्रकार से घर की, अ, घर को जैसा स्वच्छ और सुंदर बनाते हैं तो ये हमारा दायित्व है, ये हमारा कर्तव्य है कि हमने भी ये अपनी राष्ट्रीय संपत्ति और इसे भी अच्छा रखना चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि निश्चय फाउंडेशन ने आज जिस प्रकार से ये जो काम किया है काफ़ी सराहनीय काम है और इसी प्रकार के अन्य फाउंडेशन भी काम करेंगे, यही, अ, शहर की जनता चाहती है। लेकिन एक बात तो तय कि आज के इस कार्यक्रम में मनपा प्रशासन कहीं भी नजर नहीं आई। क्या मनपा प्रशासन का ये काम नहीं है? ये भी एक सोचने वाली बात है। मनपा प्रशासन के अधिकारी हो, तमाम लोग यहाँ पे आना बहुत ज़रूरी था, लाजमी था, मगर वो लोग आए नहीं। खैर, लेकिन निश्चय फाउंडेशन ने जिस प्रकार से ये जो काम करके एक जो बात कही है, सही में एक तारीफ एक काबिल है। और इन लोगों के लिए मैं यही कहना चाहता हूँ कि हिमालय की है पुकार बहादुरों बढ़े चलो, हिमालय की है पुकार बहादुरों बढ़े चलो, बढ़े चलो बढ़े चलो, आगे सबसे हो चलो। गांधीसागर से कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur।